Good day to all the friends, all the viewers. आज मेरे साथ Dr Umashankar Tripathi हैं, जो कि माने हुए फैकल्टी हैं Mechanical इंजीनियरिंग की, जो पूरे इंडिया में गेट ईएस पढ़ाते हैं और बहुत ही बढ़िया एकेडमिक बैकग्राउंड भी रहा और आजकल ये कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए हिंदुस्तान के डिफरेंट सेंटर्स में जा रहे हैं। और हमारी बड़ी खुशकिस्मती है कि ये हमारे पास जम्मू में आए और इन्होंने हमारा JEE JKSSB JEE Mechanical के बैच को ये पढ़ा रहे हैं और बहुत ही अच्छा बच्चे लोग महसूस कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि पहली बार हमको मालूम पड़ा कि JEE Mechanical की तैयारी कैसे करनी है। तो हमने इनको रिक्वेस्ट किया कि डॉक्टर साहब आप हमारे बच्चों को, J&K के बच्चों को बताएं कि SSC JE की कैसे तैयारी करनी है, उसका क्या पैटर्न होता है, क्योंकि अभी तो 190 पोस्ट जो Mechanical की निकली हैं, जेकेएसएसबी ने निकाली हैं, या 855 पोस्ट, क्योंकि ये दो कंपोनेंट कॉमन होते हैं, strength of material and fluid mechanics, जो डॉक्टर साहब पढ़ा रहे हैं और बहुत ही बच्चों ने पसंद किया, सराहा, and they have found his lectures very useful. तो today he is with me, he will be talking about how to prepare for SSC JE, what are the options for those people who join SSC JE in mechanical as well as in civil. देखिए, मैं अपने बारे में बताऊं कि हमने तो अपना शुरुआत ही गेट से किया था। आज से 10 साल पहले we started our career in Pioneers Academy for GATE, GATE preparation, ES preparation and SSC JE, RRB. तो इस तरीके से हमारा जो स्पेशलाइजेशन था वो इन चीज़ों के ऊपर था, लेकिन कोरोना की वजह से आज बहुत ही नुकसान हो गया बच्चों का भी और हम जैसे लोगों का भी। तो आज तो thank God के जेकेएसएसबी ने 855 पोस्ट Civil की निकाली हैं, 190 पोस्ट जो हैं वो JEE Mechanical की हैं। तो ये डॉक्टर साहब आज आके बाकी फैकल्टी के साथ आके पढ़ा रहे हैं। तो मैं चाहता हूँ कि आने वाले काल में ऐसे लोग J&K में आते रहें और SSC JE की तैयारी करवाएं, क्योंकि गेट का तो ओवरऑल जो, जो, जो पिक्चर है वो बहुत ही धुंधली है। पूरे हिंदुस्तान में गेट के लिए कोई ज़्यादा बच्चा जो है इंटरेस्टेड नहीं है, लेकिन SSC JE के लिए लाखों की तादाद में बच्चा जो है वो तैयारी कर रहा है। मैं चाहता हूँ हमारे J&K से भी बच्चे SSC JE के लिए तैयारी करें। ये आपको बताएंगे कैसे तैयारी करनी, कौन-कौन सी डिपार्टमेंट्स में आपको नौकरियां मिलेंगी, उसमें क्या सैलरी होगी, क्या सुविधाएं होंगी। तो अभी तो आप जेकेएसएसबी JE की तैयारी करें, लेकिन जैसे ही ये ख़त्म होता है, मुझे लगता है in the month of May In the month of May we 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 will start SSC JE batches, जिसमें टेक्निकल भी होगा, नॉन टेक्निकल भी होगा, and then we will make it sure that many of the students of Jammu and Kashmir they qualify SSC JE. So मैं डॉक्टर साहब को बोलूँगा कि डॉक्टर साहब आप इन बच्चों को डिटेल में बताएं कि कैसे SSC JE की तैयारी करनी है और क्या-क्या उनके पास ऑप्शंस रहेंगे। So I am handing over the mic to doctor साहब।
Thank you very much, sir, for introducing me in a, such a nice way. Very thankful to you. So guys, my name is Dr. Umashankar Tripathi. I have completed my PhD and MTech from Indian Institute of Technology, Roorkee. So guys, आज के सेशन में I'll be telling you कि SSC JE exam का क्या पैटर्न होता है। तो सर ने मुझे यहाँ पे जम्मू में बुलाया और जैसा सर ने कहा कि मैं इंडिया के बहुत कोनों में जाता हूँ स्टूडेंट्स को गाइड करने for various competitive examination including GATE, SSC JE, AE examinations, okay, ESE examination, RRB JE examination and all the जो भी स्टेट लेवल के एग्जाम्स आते हैं जो JE और AE कैटेगरी को एंटरटेन करते हैं, उनको टारगेट करते हैं। इसी तरीके से सर ने मुझे यहाँ पे जम्मू में बुलाया for JKSSB coaching. So इस सेशन में मैं ये बात करना चाहता हूँ आप लोगों से कि SSC JE का क्या पैटर्न होता है। देखिए, it's a very very good examination, very competitive examination, और दुनिया का रूल है जहाँ पे कंपटीशन ज़्यादा है वहाँ अपॉर्चुनिटी ज़्यादा होती है, बेनिफिट्स ज़्यादा होते हैं। तो एक प्राइमरी लेवल पे आज के सेशन में हम बात करेंगे कि एग्ज़ाम का पैटर्न क्या होता है, पर्क्स क्या होते हैं, मतलब सैलरी क्या मिलती है। ये बात करेंगे कि एलिजिबिलिटी क्या है, कौन दे सकता है कौन नहीं दे सकता है, एज लिमिट हमारी क्या होती है, ओके, और कौन-कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस में आप SSC JE के थ्रू अपना नौकरी ले सकते हैं, ज्वाइनिंग ले सकते हैं। और फिर प्राइमरी लेवल पे हम बात करेंगे कि किस तरीके से हमें प्रिपरेशन शुरू करनी चाहिए इस एग्जाम्स की। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं आपसे बोलूं तो क्या है इसका सिलेक्शन प्रोसेस, कि किस तरीके से हमारा सिलेक्शन प्रोसेस है हमारे जूनियर इंजीनियर एग्जामिनेशन का, किस तरीके से एग्जाम्स होते हैं। तो the SSC junior engineer selection process consist of four stages, मतलब इसमें चार स्टेजेस होती हैं। सबसे पहली स्टेज है हमारी रिटन टेस्ट की। सबसे पहली स्टेज है हमारी रिटन टेस्ट की, राइट। सो पहली स्टेज मतलब रिटन टेस्ट में आप देखिए दो पेपर होंगे, एक पेपर वन एक पेपर टू, ठीक है। पेपर वन आपका ऑब्जेक्टिव टाइप का एग्जामिनेशन होगा, ठीक है, और जितने लोग पेपर वन को क्वालिफाई करेंगे उन्हें पेपर टू में बैठने का मौका मिलेगा।
पेपर टू एक सब्जेक्टिव टाइप का पेपर है जिसमें आपके पास क्वेश्चंस होंगे और आपको उसका आंसर देना पड़ेगा। जैसे हम सेमेस्टर्स में करते हैं, हमें सेमेस्टर्स में क्या होता है, एक कॉपी मिलती है, एक क्वेश्चन पेपर मिलता है, हम क्वेश्चन और उसके आंसर्स उस कॉपी में लिखते हैं और कोई टीचर उसको इवेल्युएट करता है, आपको मार्क्स देता है। इसको हम कन्वेंशनल एग्जाम बोलते हैं इन जनरल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की दुनिया में, ठीक है। तो पहला एग्जाम क्या है, ऑब्जेक्टिव। दूसरा एग्जाम क्या है, सब्जेक्टिव, ओके, जिसमें आपको एक कन्वेंशनल पेपर और उसके आंसर देने होंगे। जब ये दोनों एग्जाम आप क्वालिफाई कर लोगे तो कोई इंटरव्यू आपको फर्दर नहीं देना है, आपका सिर्फ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। आपने अगर ये दोनों एग्जाम क्वालिफाई कर लिए, मेरिट बनेगी, उस मेरिट के बेस पे आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पे जाना है और अगर आपके सही डॉक्यूमेंट्स पाए गए तो फर्दर आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा और आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगी। तो ये बेसिकली इसका एग्जाम पैटर्न है। सबसे पहले ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव पेपर क्लियर करना है, दूसरा सब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव पेपर क्लियर करना है, फिर ऑब्वियसली आपने एग्जाम भरे हैं तो डॉक्यूमेंट सही होंगे, डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराने हैं, फाइनली मेडिकल एग्जाम देना है। मेडिकल एग्जामिनेशन मतलब ऐसा नहीं कि आपको कहीं दौड़ लगानी है या कुछ ऐसा करना है, बेसिक सिंपल मेडिकल एग्जामिनेशन जो किसी भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में होता है वो दे करके आप ज्वाइनिंग को हासिल कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि इन एग्जाम्स में क्या पूछा जाता है, क्या इसका सिलेबस है। Now please observe. तो सबसे पहले हमारा ऑब्जेक्टिव टाइप जो एग्जाम होता है वो कंप्यूटर बेस्ड होता है। देखिए आज की डेट में मोस्ट ऑफ द एग्जामिनेशंस हमारे कंप्यूटर बेस के हो रहे हैं। मतलब आपको जो सेंटर अलॉट होगा उसमें आपको एक कंप्यूटर प्रोवाइड किया जाएगा और आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन आएंगे, उसके चार ऑप्शंस होंगे, एक ऑप्शन सही होगा, बाकी तीन गलत होंगे। आप सही आंसर पे मार्क करोगे तो आपको एक नंबर मिलेगा, क्योंकि ये पूरे एग्जाम में ऑब्जेक्टिव में 200 क्वेश्चन आता है, 200 नंबर का पेपर होता है, ठीक है। दो घंटे में आपको 200 क्वेश्चन करने हैं। तो एक क्वेश्चन के सही जवाब, सही जवाब मतलब क्वेश्चन लिखा है उसके चार ऑप्शन है, आपको उन चार ऑप्शन में से एक सही ऑप्शन का सिलेक्शन करना है। अगर आपका सिलेक्शन सही है तो आपको एक नंबर मिल जाएगा और अगर गलत है तो माइंड you आपके 0.25 मार्क्स यानी एक चौथाई नंबर कट जाएगा। तो ऑब्जेक्टिव में there is negative marking as well, मतलब ऑब्जेक्टिव एग्जाम में आपको निगेटिव मार्किंग भी है, ओके, मतलब अगर आप गलत जवाब देते हैं तो नंबर कट हो जाएंगे। तो एक क्वेश्चन गलत होने पे 0.25 मार्क्स यानी एक चौथाई नंबर आपका कट जाएगा और सही होने पे एक नंबर आपको मिल जाएगा। तो पहले पेपर में आपके 200 क्वेश्चन आएंगे। पहले 50 क्वेश्चन होंगे जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, जिसमें आपको जनरल एबिलिटी के क्वेश्चन आएंगे, परसेंटेज निकालना, Simple interest, speed, time, distance, जो जनरल एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, ठीक है। Secondly general awareness, general awareness जिसमें आपको, जिसको आप नॉर्मली जनरल नॉलेज भी बोलते हैं, ठीक है, करंट अफेयर्स एंड ऑल, वो आपका 50 नंबर में आएगा। तो 50 नंबर का general intelligence reasoning, general awareness 50 number का, ठीक है, यानी 50 क्वेश्चन इसके, 50 क्वेश्चन इसके। उसके बाद जो भी फील्ड से आप बिलोंग करते हो, देखिए SSC JE तीन ब्रांच के स्टूडेंट्स हमारे इसका फॉर्म भर सकते हैं। अगर आप डिग्री होल्डर हैं, यानी आपने बीटेक या बीई किया है तो भी आप इसका फॉर्म भर सकते हो, और अगर आपने डिप्लोमा किया है तो भी भर सकते हो, और अगर आपने डिप्लोमा और बीटेक दोनों किया हुआ है तो, तो डेफिनेटली भर सकते हैं, ठीक है। सो डिग्री वाले भी यहाँ पे एलिजिबल होते हैं, डिप्लोमा वाले भी एलिजिबल होते हैं, ठीक है, ठीक है। और आप भर सकते हो ये एग्जाम Civil में, Mechanical में और Electrical में। तो बाय the way अगर आपने Civil से भरा है तो आपके 100 टेक्निकल क्वेश्चन केवल Civil ब्रांच से आपको पूछे जाएंगे। अगर आपने Mechanical से भरा है तो आपको 100 क्वेश्चन Mechanical इंजीनियरिंग से पूछे जाएंगे, और अगर आपने Electrical से भरा है तो 100 क्वेश्चन Electrical से पूछे जाएंगे। तो अगर इस चीज को मैं समराइज करूं तो बेसिकली क्या हुआ, 50 क्वेश्चन किसके, जनरल इंटेलिजेंस के, रीजनिंग के, 50 क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस के, और 100 क्वेश्चन जो आपके कोर टेक्निकल सब्जेक्ट्स है, इधर फ्रॉम Mechanical इंजीनियरिंग, Civil इंजीनियरिंग और Electrical इंजीनियरिंग, ये आपसे पूछे जाएंगे। तो पहला पेपर कुल मिलाकर के 200 नंबर का बनेगा, 2 घंटे का आपको वक्त मिलेगा, ठीक है। एक नंबर एक क्वेश्चन सही होने पे और एक चौथाई नंबर कट जाएगा अगर वो क्वेश्चन आपका गलत होता है, ठीक है। तो ये है आपका पहले पेपर का समरी कि क्या सिलेबस है और क्या चीजें इसमें आती हैं इन जनरल। अब जब आप ये पेपर क्वालिफाई करोगे तो आपको मिलेगा सेकंड पेपर, जो कि आपका, जो कि आपका कितने मार्क्स का होगा, 300 नंबर का होगा। और ये है descriptive type written examination, that means subjective paper. आपको जैसे सेमेस्टर हम लिखते हैं बिल्कुल सेम वे हमें एक क्वेश्चन दिया होगा और हमें उस क्वेश्चन का आंसर पेपर में पूरा लिखना होगा, कोई ऑप्शन नहीं होंगे, कॉपी भर के आनी पड़ेगी, कॉपी में लिख करके आना पड़ेगा, और कोई फिर टीचर, कोई एग्जामिनर उस कॉपी को चेक करके उसको मार्क्स देगा, ठीक है। और ये पेपर में आप तभी बैठ सकते हो, ये पेपर में आप तभी बैठ सकते हो जब आप पहला पेपर यानी ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर को क्वालिफाई करोगे, ठीक है। तो ये एग्जाम 2 घंटे के लिए है, 2 घंटा 40 मिनट उनके लिए है which are eligible to scribe, that means जिनको विजन इनकरेक्टनेस है, जिनकी विजन की कुछ प्रॉब्लम है, ठीक है, विजुअली इंपेयर्ड लोगों के लिए ये पेपर 2 घंटा 40 मिनट का होता है, ठीक है।
नॉर्मली जिनका कोई विजुअल दिक्कत नहीं है उनके लिए, यानी जनरल पब्लिक के लिए ये दो घंटे का पेपर है, 300 नंबर का पेपर है, ठीक है। और इसमें केवल टेक्निकल आता है, ठीक है। अगर आप Civil से दे रहे हैं तो Civil के टेक्निकल क्वेश्चंस आएंगे, अगर आप Electrical से दे रहे हैं तो Electrical के टेक्निकल क्वेश्चन आएंगे, और अगर आप Mechanical दे रहे हैं तो Mechanical के टेक्निकल क्वेश्चन आएंगे। कई लोग इसमें कंफ्यूजन रखते हैं कि क्या सर सब्जेक्टिव क्वेश्चंस में एसे वगैरह भी लिखने को आता है, तो there is nothing like that, कोई एसे वगैरह नहीं पूछा जाता है, कोई इंग्लिश वगैरह नहीं पूछा जाता है। ये दोनों ही पेपर हिंदी इंग्लिश दोनों भाषा में होते हैं। मतलब अगर आप SSC JE के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखोगे तो आपको इंग्लिश में भी क्वेश्चन दिखेगा, हिंदी में भी दिखेगा, ऑप्शन इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही नजर आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लैंग्वेज कोई बैरियर आपके लिए नहीं होगा। जो लोग इंग्लिश में उतने अच्छे नहीं हैं, हिंदी ज़्यादा बेटर समझते हैं या हिंदी में पढ़े हुए हैं, उनके लिए भी ये एग्ज़ाम उतना ही अपॉर्चुनिटी देता है जितना एक इंग्लिश स्पीकिंग स्टूडेंट या इंग्लिश में पढ़े हुए स्टूडेंट्स को देता है, ठीक है। Same for objective, same for subjective. यहाँ पर भी आपको क्वेश्चन पेपर बाइलिंगुअल भाषा में होगा, यानी हिंदी इंग्लिश दोनों में होगा। अपने आंसर्स को भी आप हिंदी या इंग्लिश किसी भी भाषा में दे सकते हो, ठीक है। तो 300 नंबर का ये क्वेश्चन, तो पहला पेपर निकालेंगे तो दूसरे का मौका मिलेगा और फिर कंबाइंड मेरिट बनेगी आपकी ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों पेपर को मिला करके, और अगर आप फिर मेरिट में आते हैं तो आपका सिलेक्शन होगा और आपको SSC JE बनने का मौका मिलेगा, ठीक है। तो ये हुआ एग्जाम पैटर्न। अब सर अगर हम ये एग्जाम क्वालिफाई कर लेते हैं, ठीक है, तो हमें क्या अपॉर्चुनिटी मिलेंगी, जरा उसकी बात कर लेते हैं। तो देखिए, ठीक है, सो बेसिकली ये मैंने बेसिक जो मैंने आपको बोला वही लिखा हुआ है। So you will be eligible to appear for SSC JE paper two if you score equal और higher marks than the minimum cut off in SSC JE paper one. Okay, so the SSC JE cutoff marks 2023 will be decided by the SSC, that is Staff Selection Commission. तो जब आप एक पर्टिकुलर मेरिट मार्क्स ले आएंगे तो उसके बाद आप सेकंड पेपर में जाओगे। अच्छा, इंपॉर्टेंट बात है, देखो पहले पेपर में, ऑब्जेक्टिव पेपर में कैलकुलेटर एक्सेट्रा कुछ भी अलाउड नहीं होगा। आप लॉग टेबल, जनरली हम कैलकुलेटर की बात करते हैं तो कैलकुलेटर आप ऑब्जेक्टिव पेपर में नहीं लेकर के जा सकते हो। जैसे अगर आप गेट एग्जाम देते हो तो वहां पे कैलकुलेटर अलाउ होते हैं, लेकिन यहाँ पे कैलकुलेटर अलाउड नहीं होगा फॉर ऑब्जेक्टिव। लेकिन सब्जेक्टिव एग्जाम के लिए आप कैलकुलेटर अपने साथ कैरी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो सेकंड में आपको calculator, log table, steam table, ये सब आपकी अलाउड है, आप इसको कैरी करके लेकर के जा सकते हो, ठीक है। सो ऐसा कुछ भी आप SSC JE paper 1 में कैलकुलेटर वगैरह यूज नहीं कर सकते हो। And you will be chosen based on your overall performance in SSC JE paper 1 and SSC JE paper 2, यानी दोनों के मार्क्स कंबाइन करके आपकी मेरिट बनेगी और उसके अकॉर्डिंग आपको सिलेक्शन मिलेगा। अब बात करते हैं कि सर जब हम इस एग्जाम को प्रिपेयर कर रहे हैं तो अल्टीमेटली हम सबका एक गोल है कि सर हमें फाइनेंशियल स्टेबिलिटी चाहिए, हम एक अच्छी नौकरी करना चाहते हैं, अपनी फैमिली को सपोर्ट करना चाहते हैं, खुद को सपोर्ट करना चाहते हैं, एक अच्छी लाइफ जीना चाहते हैं। तो उसके लिए ज़रूरी है कि हमें एक अच्छी सैलरी मिले। तो स्टार्टिंग सैलरी की मैं बात करता हूँ, जब आपका एसएससी में सिलेक्शन हो जाता है तो आपकी इस, अ, स्टार्टिंग सैलरी क्या है, तो आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में इससे आप एंट्री पाते हो और आपकी जो बेसिक पे लगती है वो 35,400 से one lakh one twelve thousand four hundred की बेसिक पे रहती है। यानी फर्स्ट डे, जिस दिन पहले महीने की आपकी सैलरी जो आपके हाथों में आएगी, सारे benefits H R A, D A, आपको पता है जब हम गवर्नमेंट में होते हैं तो कई सारे एडिशनल Benefits मिलते हैं, H R A, T A, D A, daily allowance, dearness allowance, this that, so so many allowances are there in the government. Okay, तो ये जो गवर्नमेंट के आपको सब मिलेगा, ये आपको 44,000 रुपीज इन हैंड आपके पास आएंगे। और ये मैं बात कर रहा हूँ टायर 3 सिटी की, मतलब सबसे कम। हमारे जो प्रोसीजर है जॉब्स का, उसको हमने सिटीज़ में बांटा होता है और हर सिटी का हमने कैटेगरी की टायर 3, टायर 2, टायर 1, मतलब बेसिकली टायर 1 वो सिटीज़ हैं जो बहुत एक्सपेंसिव सिटीज़ हैं, लाइक बैंगलोर, लाइक मुंबई। ऐसी जगहों पे अगर आपकी पोस्टिंग होती है तो ये सैलरी 44,000 की जगह नियरली आपको 70,000 रुपये हो जाएगी, क्योंकि इससे आपका एच आर ए, डी ए, ये सब जो अलाउंसेस होते हैं वो बढ़े आते हैं। तो टायर 3 सिटी में आपको नियरली 44,000 रुपीज़ यहाँ पे मिलेगा। और SSC JE से जो नौकरी मिलती है इसमें आपको पोस्टिंग थ्रू आउट इंडिया के किसी भी कोने में की जा सकती है, ठीक है। तो इस एग्जाम को देने की एज लिमिट है 32 इयर्स। अगर जनरल कैटेगरी के लिए अगर आप 32 इयर्स की एज या उससे कम एज है आपकी तो आप इस एग्जाम को दे सकते हैं। और एज पर द कैटेगरी आपको जो नॉर्मल रिलैक्सेशन मिलता है वो आपको मिलेगा, ठीक है। तो ये हो गई सैलरी की बात। अब कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस जो जनरल, ये थोड़ा सा क्या होता है, ये कभी-कभी एडिशन और सब्सट्रैक्शन इसमें हो जाता है, लेकिन इन जनरल कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशन आपको एसएससी के थ्रू रिक्रूट करती हैं वो क्या है, BRO, border road organisation, that is the ministry of defence, ठीक है, यहाँ पे आपको नौकरी मिल सकती है। सीपीडब्ल्यूडी, Central Water Commission, Central Water Power Research Station, Directorate of Quality Assurance Naval, Farakka Barrage Project, Military Engineering Services. तो इन सब ऑर्गेनाइजेशन जो गवर्नमेंट की अलग अलग बहुत ही प्रेस्टिजियस ऑर्गेनाइजेशंस है, जैसे MES, military engineering services. आप किसी भी शहर में रहते होंगे, अगर आपने कभी मिलिट्री बेस देखा होगा तो वहाँ पे आपने देखा होगा ऑफिस ऑफ गैरिसन इंजीनियर। ये MES second in command होते हैं। मतलब जब आप जूनियर इंजीनियर के उस पर जाओगे तो उस गैरिसन ऑफिस के आप सेकंड इन कमांड होंगे। मतलब आप बॉस की बात करूँ तो आपके ऊपर केवल एक सीनियरिटी लेवल है, उसके नीचे आप ही हैं। ठीक है, ठीक है। तो बहुत प्रेस्टिजियस ऑर्गेनाइजेशंस में आपको जूनियर इंजीनियर की पोस्ट आती हैं, वहाँ पे आप इस एग्ज़ाम को क्रैक करके मेरिट बना करके एंटर कर सकते हो। ठीक है। प्रमोशंस की बात करूँ तो विद टाइम आपका प्रमोशंस होते हैं। ऐसा नहीं है कि आप जूनियर इंजीनियर लेवल पे अगर एंटर करते हो तो जूनियर इंजीनियर पे ही रिटायर हो जाओगे। आप सीनियरिटी में जो जूनियर इंजीनियर्स होते हैं वो लगभग चीफ इंजीनियर, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के लेवल तक भी पहुँच सकते हैं। तो junior engineer is the starting point. अगर मैं अपने एक्सपीरियंस से, अपने पढ़ाए हुए स्टूडेंट्स से के हिसाब से बताऊँ, क्योंकि मैंने खुद सबसे पहले डिप्लोमा किया, फिर बीटेक की, फिर एमटेक की, फिर पीएचडी की from Indian Institute of Technology Roorkee. तो मेरे पढ़ाए हुए बहुत सारे स्टूडेंट्स, मेरे बहुत सारे कलीग्स जूनियर इंजीनियर्स हैं, कई असिस्टेंट इंजीनियर हैं, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर्स हैं। सो बेसिकली अगर आप जूनियर इंजीनियर पे ज्वाइन करते हो तो मोटी-मोटी अगर मैं बात करूँ तो five years, six years depending upon the organisation down the line आप एक असिस्टेंट इंजीनियर के लेवल पे पहुँच सकते हो और असिस्टेंट इंजीनियर की पोस्ट के पैरेलल पोस्ट पे पहुँच सकते हो, जैसे सेक्शन इंजीनियर बन गए। ठीक है, तो प्रमोशन आपको विद टाइम मिलता रहता है। कई लोगों का ये डाउट होता है, सर मैं बीटेक होल्डर हूँ तो can should I go for this examination और नॉट, क्योंकि सर ये तो डिप्लोमा वालों के लिए एलिजिबल है। एंड डिप्लोमा वालों का ऑन द अदर हैंड ये कंफ्यूजन रहता है कि सर इसमें तो डिग्री वाले भी एलिजिबल हैं, तो will we be able to compete और नॉट। तो यहाँ पे मैं दो चीज़ें क्लियर करता हूँ। देखिए, जो डिग्री होल्डर्स होते हैं अगर वो ज्वाइन करते हैं तो इंटरनल एग्जामिनेशंस होते हैं और उनकी क्वालिफिकेशन के अनुसार उनको अपग्रेडेशन या प्रमोशन मिल जाता है। ठीक है, थोड़ा टाइम लगता है लेकिन ये अपॉर्चुनिटी आपके लिए होती है। जो डिप्लोमा होल्डर्स होते हैं वो बिल्कुल इस बात से निश्चिंत रहें, क्योंकि ये ऑर्गेनाइजेशन वो ऑर्गेनाइजेशन है जो खुद आपको बीटेक करा देंगी विद इन योर ऑर्गेनाइजेशन. मतलब आपने मान लीजिए ज्वाइन कर लिया तो ये खुद आपकी डिग्री की अरेंज करते हैं, ये खुद आपको पढ़ाई करने के लिए और प्रोत्साहित करते हैं। तो अगर आपकी इच्छा हो तो ऐसा नहीं है कि आप डिप्लोमा से बीटेक डिग्री या बीई डिग्री को भी हासिल कर सकते हो।
नंबर टू, जो एग्जाम होता है इट इज़ द स्ट्रिक्टेस्ट, हमको इंस्ट्रक्शन होते हैं एसएससी को कि डिप्लोमा लेवल का ही पेपर बनाएं। तो अगर आपने डिग्री नहीं की हुई है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप कंपीट नहीं कर पाओगे डिग्री वालों से, क्योंकि यहाँ पे जो पेपर आएगा उसका लेवल डिप्लोमा लेवल से ऊपर नहीं किया जा सकता। ये क्लियर इंस्ट्रक्शंस हैं, आप इसको पढ़ सकते हो ऑन द वेब. ओके, तो ये कुछ बेसिक बातें हैं, ठीक है। ओके, इन जगहों पे।